तो भाई सबसे पहले बात तो इस वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि आप हर वीडियो को स्किप करे जा रहे हो और ये सारी बातें जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ मैंने आपको बहुत सारी वीडियो में बता चुकी है, बट आप बार बार स्किप करके देखते हो तो आप फिर बार से वही क्वेश्चन जो है रिपीट करते हो बार बार। तो स्किप मत करना, पूरी देख लो एक बार चैन से, ठीक है ना। आपके डाउट क्लियर करता हूँ। तो भाई पहला डाउट लोगों का कि बहुत से लोग ये समझ रहे हैं कि सबके एडमिशन जो है स्टार्ट हो गए, तो नहीं भाई, एडमिशन बता देता हूँ किन किन स्टूडेंट्स के स्टार्ट हुए हैं। सिर्फ बीकॉम वाले स्टूडेंट्स के स्टार्ट हुए हैं, थर्ड सेमेस्टर के बीकॉम प्रोग्राम के और बीकॉम ऑनर्स के स्टार्ट हुए हैं और बाकी कोर्सेज के स्टार्ट नहीं हुए हैं। रही बात भाई फिफ्थ सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स की, उनके सिर्फ बीकॉम प्रोग्राम के स्टार्ट हुए हैं और सभी कोर्सेज के स्टार्ट नहीं हुए हैं, ठीक है ना। अब बचे कुछ कोर्सेज के कब स्टार्ट होंगे तो भाई वेट कर लो, आठ से दस दिन आपके बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। दूसरा डाउट आपका ये है, रिपीटेड डाउट, कि भाई आपके असाइनमेंट का रिजल्ट कब आएगा। तो असाइनमेंट का रिजल्ट भी भाई आपका कम से कम दस तारीख तक का वेट कर लो, दस तारीख के आसपास आपको असाइनमेंट का रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा, सेकेंड सेमेस्टर का भी, फोर्थ सेमेस्टर का। तो ये भी डाउट आपका क्लियर हो चुका होगा। रही बात भाई अगला डाउट की एडमिशन की फ़ीस कितनी लगेगी, ये डाउट भी भाई बहुत रिपीटेड पूछ रहे हैं जबकि मैं बता चुका हूँ। तो भाई एडमिशन की फ़ीस आपकी चार हज़ार के आसपास लगेगी, चाहे आप थर्ड सेमेस्टर में लो चाहे आप फिफ्थ सेमेस्टर में लो, ठीक है ना। तो आपकी चार हज़ार के आसपास फ़ीस लगने वाली है, तो आप जुगाड़ कर लीजिएगा, आपको फीस मैंने बता दी है, ठीक है ना। थोड़ा ऊंच नीच हो सकता है, बस चार हज़ार के आसपास आपके लगेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं भाई एडमिशन के लास्ट डेट की। तो कोई एडमिशन की अभी लास्ट डेट अनाउंस नहीं की गई है भाई एसओएल की तरफ से, जब भी अनाउंस की जाएगी आपको इन्फॉर्म कर देंगे। फिलहाल के लिए आप भूल जाओ, अभी कोई लास्ट डेट नहीं है, आराम से आपके एडमिशन दिसंबर तक पूरे खींचेंगे, तो अभी टेंशन मत लो। आराम से किसी को भी अभी फॉर्म नहीं भरना, जिनके आ गए हैं, जिनके नहीं आए हैं वो शांत बैठी है और जिनके आ गए हैं वो भी अभी शांत बैठी है। आराम से एक डेढ़ हफ्ते बाद फिलअप करना, क्योंकि अभी बहुत सारे टेक्निकल ग्लिचेस चल रहे हैं फॉर्म में, ठीक है। ये डाउट भी आपका क्लियर कर दिया। रही बात भाई बहुत से स्टूडेंट्स की, वो बहुत से स्टूडेंट्स ये पूछ रहे हैं कि एग्जाम कब होंगे। तो भाई एग्जाम आपके दिसंबर में है, ठीक है ना। एक दिसंबर से फिफ्थ सेमेस्टर के एग्जाम चालू हैं और पंद्रह दिसंबर से भाई थर्ड सेमेस्टर के एग्जाम चालू हैं, ठीक है। आपकी Datesheet आ चुकी है सोल वाले स्टूडेंट्स की, थर्ड सेमेस्टर की भी फिफ्थ सेमेस्टर की भी फाइनल Datesheet आ चुकी है, जो अब चेंज नहीं होगी। अब आप बोलोगे भाई Datesheet कहाँ आई है, तो Datesheet का भाई लिंक जो है, Datesheet वाली वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मैंने बनाई थी, आप लोगों ने बहुत ही कम लोगों ने उस वीडियो को देखा, तो इस वजह से आप लोगों को नहीं पता। तो Datesheet आ चुकी है, Datesheet वाली वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। अब यहाँ पे भाई एक और डाउट आ रहा है कि बहुत से लोगों को Datesheet ही समझ में नहीं आ रही, तो क्या करें। तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, कोई समझ नहीं आ रही, बहुत से बहुत से लोगों को क्या हो रहा है, एक ही डेट पे दो एग्जाम दिखा रहा है वहाँ पे, तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं समझ में आ रही छोड़ दो, ठीक है। एडमिट कार्ड आपका आएगा, एडमिट कार्ड में साफ साफ लिखा होगा कि Datesheet आपकी सारी मेंशन होगी, किस दिन आपको कौन सा एग्जाम है, सिर्फ और सिर्फ आपकी डिटेल्स लिखी होगी वहाँ पे। तो एडमिट कार्ड का वेट करो, ठीक है। अब आप लोग पूछोगे एडमिट कार्ड एडमिट कार्ड कब आएगा, तो एडमिट कार्ड भाई पेपर स्टार्ट होने से मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग दो से तीन दिन पहले ही आता है हर बार, ठीक है ना। तो जब भी आए तो आपको वैसे भी कुछ नहीं करना Datesheet का दो, तो Datesheet आपको दो तीन दिन पहले मिल ही जाएगी एडमिट कार्ड में, तो आप वहां से देख लीजिएगा, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि आप कौन सा एग्जाम आपको देना है। एडमिट कार्ड जब भी आएगा इन्फॉर्म कर दूंगा।
रही बात भाई Exam Online होंगे या ऑफलाइन, इसके ऊपर भी नोटिस आ चुका है ऑफिशियली, बट बहुत सारे लोगों को नहीं पता। तो एग्जाम जो होंगे भाई थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के वो ऑनलाइन होंगे, ओपन बुक एग्जाम होंगे, ठीक है ना। नोटिस आ चुका है, इसके ऊपर वीडियो बनाई थी, देख लीजिएगा, नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। अब भाई बहुत से लोग यहाँ पे ऐसे भी हैं जिन लोगों को रजिस्ट्रेशन फॉर्म ही भरना नहीं आ रहा, उनके स्टार्ट हो चुके हैं रजिस्ट्रेशन, यानी कि एडमिशन कह लो, रजिस्ट्रेशन कह लो, या आप एग्जामिनेशन फॉर्म कह लो, कुछ भी कह लो, ठीक है ना। उन्हें समझ ही नहीं आ रहा कि भाई फॉर्म कैसे भरना है, उनका ऑप्शन आ चुका है तो उन्हें समझ नहीं आ रहा, तो भाई उन्हें क्या करना है, उनके लिए भी वीडियो बना रखी है फॉर्म कैसे भरना है, उस वीडियो का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाके भर लीजिएगा, देख के कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे एक और डाउट आता है कि भाई फॉर्म भरते टाइम बहुत से लोगों को बहुत सारी दिक्कत हो रही है, स्पेशली फीस पेमेंट वगैरह में बहुत सारी दिक्कत हो रही है लोगों को। तो भाई मैंने आपको पहले ही बताया था कि आप प्लीज़ आराम से वेट कीजिए, अभी किसी को कोई फॉर्म है फिलअप नहीं करना, क्योंकि फॉर्म में बहुत सारे टेक्निकल ग्लिचेज हैं, इशू है, तो आपको फॉर्म नहीं फिलअप करना। कुछ टाइम बाद आराम से रुक जाओ, फिर फिलअप करना, आपका हो जाएगा, ठीक है। चाहे आपकी पेमेंट की इशू क्यों ना हो रहा हो, आप दो तीन दिन रुकिए एंड then फिर करिए, आपकी पेमेंट वगैरह भी हो जाएगी। क्लियर यहाँ पे। अब भाई यहाँ पे बहुत से बच्चों का डाउट ये भी है कि Subject क्या क्या रहेंगे भाई थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर के। तो भाई थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर के Subjects के ऊपर मैंने वीडियो बनाई है, उस वीडियो का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, साफ साफ वहाँ पर मैंने क्लियर करे हैं आपके Subject क्या क्या होंगे, तो इस वीडियो को देख लीजिएगा, आपके Subjects जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। अब मेरे को नहीं लगता शायद आपका कोई डाउट रह गया होगा, मैंने ऑलमोस्ट सभी डाउट आपके बता ही दिए हैं। अगर अब भी आपका कोई डाउट रहता तो भाई प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, अदरवाइज इंस्टाग्राम पे आ जाना, वहाँ पे तो आपका डाउट क्लियर कर ही दूंगा। यहाँ पे एक और डाउट मुझे याद आया, बहुत से लोग पूछ रहे हैं भाई हमारा बैक पेपर कब होगा। तो बैक पेपर भाई मैं आपको बता दूं, देखिए फर्स्ट सेमेस्टर का बैक पेपर जो है वो थर्ड सेमेस्टर के साथ होगा और सेकेंड सेमेस्टर का जो बैक पेपर होता है वो फोर्थ सेमेस्टर के साथ होता है। बट फिलहाल में क्या हो रहा है, जो Admission Form आया आपका थर्ड सेमेस्टर के लिए, उसमें क्या है, थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर का दोनों का एक साथ ही आपका Subject सेलेक्ट करा रहे हैं, रजिस्ट्रेशन दोनों का एक साथ ही करा रहे हैं। तो मान मान के चलो आपका फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर किसी भी सेमेस्टर का जो आ, बैक पेपर है वो इसी सेमेस्टर के साथ ही आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा, ठीक है ना। ये जो फॉर्म आया है Admission Form, इसी में आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर नहीं आ रहा तो अभी वेट कर लीजिएगा, फिर आपको जब आ जाएगा ऑप्शन तब आप फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा। रही बात भाई थर्ड सेमेस्टर में किसी की बैक आई है तो वो फिफ्थ सेमेस्टर में देगा, और फोर्थ सेमेस्टर में किसी की बैक आई है तो वो सिक्स सेमेस्टर में अपने एग्जाम देगा, ठीक है। क्लियर हो गई भाई ये सब बातें आपको। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।